Hello everyone, welcome to Coachify. आज के इस Computer Awareness के सेशन में हम लोग टॉप 20 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाले, जो कि होने वाला है टॉपिक से OS software and programming language. ये हमने सीरीज काफ़ी दिनों पहले शुरू की थी, जैसे कि आपका RRB PO और क्लास के मेन का एग्जामिनेशन डेट आ चुका है और काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के अभी हमें रिक्वेस्ट देखने को मिल रही है, इसलिए मैं आपको बिफोर योर एग्जामिनेशन काफ़ी इंटरेस्टिंग सेशंस आपको प्रोवाइड कराते रहूँगा। हम लोग आज के सेशन को शुरू करते हैं गाइस, देखते हैं हमारा प्रीवियस सेशन का आंसर। ये हमने जो थर्ड सेशन लिया था कंप्यूटर हार्डवेयर के ऊपर, उसमें हमने क्वेश्चन पूछा था। क्वेश्चन क्या था, which of the following is not a hardware of a computer. इसमें से कौन सा हार्डवेयर नहीं है कंप्यूटर का, तो उसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी विंडोज। बाकी मॉनिटर, कीबोर्ड, सीपीयू और नन ऑफ this तो यहाँ पे ऑप्शन में नहीं था। ये इसमें से जो करेक्ट आंसर आ जाएगा फिर हमारा वो रहेगा विंडोज। That means Windows क्या है, हमारा एक टाइप ऑफ सॉफ्टवेयर है, ठीक है, ऑपरेटिंग सॉफ्टवेयर है, ठीक है, but it is not a hardware of a computer. काफ़ी सिंपल सा क्वेश्चन था और इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर दिया है उन टॉप टेन स्टूडेंट्स के नाम है धर्म मोहाने, अविनाश कुमार, वीरेंद्र सिंह राठौर, गौरव चक्रवर्ती, चंदन झा, अमरीश कुमार, मकवाना सतीश, अर्चना कुमारी, अंकुश श्वेता, ते, Tejasvi Bhosle. So shout out to guys, you the top ten student जिन्होंने इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट किया है। और अगर आप भी चाहते हो कि आपका नाम मैं मेरे नेक्स्ट सेशन में लूँ तो सेशन का तक देखना होगा। सेशन के एंड में जो भी मैंने आपको क्वेश्चन पूछा है उसका करेक्ट आंसर हमें कमेंट बॉक्स के माध्यम से कमेंट कर सकते हो। तो हम लोग आज के सेशन को शुरू करते हैं। बट बिफोर that मैं आपको कुछ अपडेट बताना चाहता हूँ कि जिस तरीके से हमने आपको इंडेक्स मैंने मेंशन किया था, आज हम लोग OS software and programming language के क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाले। जितने भी आपके रिमेनिंग टॉपिक्स है आपको जल्दी से जल्दी मैं प्रोवाइड करा दूंगा, उसके आप चिंता मत करिएगा इस। हालांकि मैंने एक सेशन भी आपको मैंने प्रोवाइड करा था कि इस साल के लिए किस तरीके से प्रिपरेशन करना है, और आपको मैं अश्योरिटी के साथ बताता हूँ क्योंकि जिस साल हमने प्रिपरेशन कराई थी पिछले साल, तो स्टूडेंट्स को काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट मिला था। थर्टी प्लस क्वेश्चन उनको वहाँ पे देखने को मिले थे और उनको वहाँ पे ईजिली वो आ भी गए थे, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना होगा, जो रिमेनिंग क्वेश्चन है, रिमेनिंग जो टॉपिक्स हैं आपको जल्दी से जल्दी प्रोवाइड करा दूंगा। इसके साथ साथ में जो भी स्टूडेंट्स इस साल फर्स्ट टाइम देख रहे होंगे हमारा सेशन को कोचिफाई चैनल के, अगर फर्स्ट टाइम आ रहे होंगे तो हमारा जो काफ़ी पॉपुलर सा सेशन है Computer Awareness marathon, काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स हमें उसके ऊपर मिला है। उसका हमने ई बुक में कन्वर्ट करके हमारे ऑफिशियल एप्लीकेशन कोचिफाई के ऊपर अपलोड करा दिया। काफ़ी नॉमिनल प्राइस हमने इसके ऊपर रखी, उसमें हमने दो सेशन ऑलरेडी इंक्लूड करा के रखे। ये गाइस आपको मैं इसकी कंडीशंस बता दूंगा, ये सिर्फ हमारे एप्लीकेशन के ऊपर प्रेजेंट है। आपको इसका ई बुक अगर परचेस करना होगा तो आपको कोचिफाई का एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा, जिसके लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दी। उसके बाद स्टडी मटेरियल में जाके आप ई बुक के सेक्शन में जाइएगा, स्लाइड करके, तब जाके आपको आप वहाँ पे आपको ये ई बुक मिल जाएगा। काफ़ी नॉमिनल प्राइस के ऊपर रखा और काफ़ी टोटल वन शॉट आपका ये सॉल्यूशन है आपके RRB PO के एग्जामिनेशन के लिए, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और ये हमारा सेकंड सेशन, सेकंड जो सेशन था वो भी मैंने इसमें इंक्लूड करा दिया, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जाके अगर आपने परचेस नहीं किया तो आप उसको परचेस कर सकते हो। और जो स्टूडेंट्स नए हैं उनको मैं बता दूँ, RRB PO mains के दो हज़ार उन्नीस के जनवरी के और फरवरी के जो क्वेश्चन हैं ट्वेंटी ट्वेंटी वन में जो क्वेश्चन पूछे गए थे, ये हमने सारे सेशंस की लिस्ट में आपको प्लेलिस्ट जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा देता हूँ। ये सेशन तो आपको कहीं पे भी मिस नहीं करना है गाइस, मैं आपको बता दूँ ये वन ये सेवन सेशन है दैट मीन्स ट्वेंटी नाइनटीन का हो गया 2021 का Computer Awareness Mains के एग्जामिनेशन में जो पूछे गए थे, ठीक है, वो हमने डिस्कस किया 2021 में दैट मीन्स इसी साल में जो क्वेश्चंस पूछे गए तो वो भी हमने वहाँ पे डिस्कस किए। ई सी जी सी के लिए ई सी जी सी पी ओ का जो है, जो आपको क्वेश्चन दो सेशंस मैंने प्रोवाइड किए थे, ये इसमें भी सारा आपके कंटेंट जो है क्वेश्चन जो है, उसके वेराइटी ऑफ क्वेश्चन वहाँ पे आपको मिल जाएंगे, इसकी आप चिंता मत करिएगा। काफ़ी आपको इससे डेफिनेटली फ़ायदा होगा। अगर आप चाहते हो तो आप सभी सेशंस के जो कमेंट बॉक्स के माध्यम से आप जाके रिव्यू चेक कर सकते हैं स्टूडेंट्स का कि कितने सारे क्वेश्चन यहाँ पे आपको उनको देखने को मिले थे, जिससे कि मैंने यहाँ पे मेंशन किया, जो पढ़ाया वही है। फोर्टीन ऑफ मार्च 2021 को मैंने ये रिव्यू आपको प्रोवाइड करा था। तो ये सारे सेशंस गाइज आपको जाके देखने होंगे। तो अभी हम लोग हमारे क्वेश्चंस की ओर बढ़ते और without wasting any further time मैं आपको ये क्वेश्चंस प्रोवाइड कराता हूँ, ठीक है। पहला क्वेश्चन क्या है, which of the following is not a operating system used in a cell phone. देखिए अब आजकल के जो ट्रेंड में आई बी पी एस क्वेश्चन पूछता है वो generally day to day life से क्वेश्चन पूछता है, इसलिए मैं आपको जो क्वेश्चन फ्रेम अप किए मैंने खुद के यहाँ पे क्वेश्चन मैंने मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन मैंने खुद फ्रेम अप करके आपको यहाँ पे प्रोवाइड करे सो that वो आई बी पी एस पैटर्न को हम लोग मैचअप कर सके। इस तरीके से क्वेश्चन वो जनरली पूछता है कि नॉट वाले क्वेश्चन डेफिनेटली, हालांकि यहाँ पे आपको पाँच से छः को जो पांच ऑप्शन जहाँ पे रहता है उसमें चार ऑप्शन तो वो करेक्टली रहता है, बट आपको एक ढूंढ के आपको बताना रहता है। यहाँ पे हमें क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि इसमें से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम है जो हम लोग सेलफोन में यूज़ नहीं करते। देखिए गाइस ध्यान में रखना होगा कि आपको क्वेश्चन अच्छी तरीके से रीड करके उसको आंसर में आंसर आपको देना होगा, क्योंकि वही काफ़ी इंपॉर्टेंट इस इस चीज़ में आपके लिए रोल प्ले करता है कि आपका सिलेक्शन दिलाता है या नहीं, क्योंकि आपको ट्वेंटी मार्क्स लेने के लिए काफ़ी कम टाइम रहता है और वहाँ पे आपको फोर्टी क्वेश्चन रहते हैं और इस Computer Awareness का सेक्शन जो आजकल आ रहा है वो काफ़ी डिटेल में पूछा जाता है, ठीक है। तो वो है हमारा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा उबंटू। उबंटू जो है हम लोग जो सेलफोन के अंदर यूज़ नहीं करते जनरली, ठीक है। हालांकि हम लोग रन कर सकते हैं एनी पैच वर्क पैच लगा के वगैरह बाकी सारी चीज़ें, बट आपको ध्यान में रखना होगा आईओएस हमारा एप्पल का सिस्टम है, ओ एस है, सिमियन जो हमारे नोकिया के प्रीवियस सेलफोन्स आते थे वो भी उसके बेस पे रहते हैं सिमियन ओ एस पे। फ्रोयो जो है ये पार्ट ऑफ एंड्रॉयड है, टू पॉइंट समथिंग इसका नंबर है। फ्रोयो सबसे इनिशियली 2.2, 2.3 इस तरीके से जो इनिशियली हमारा एंड्रॉयड के वर्जन्स आए थे, ठीक है, उसका ये पार्ट है। और एंड्रॉयड भी हमारा सेलफोन के अंदर यूज़ होता है, तो सेलफोन के अंदर कौन सा यूज़ नहीं होता है, उबंटू, ठीक है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Then we have a next question which is question number two. BSODS can be caused by poorly written device driver or malfunctioning of hardware such as faulty memory, power supply issues, overheating of a component or a hardware running beyond its specification limit. Which of the color is screen is displayed when the encountered BSOD error? आपको ये ऐसा क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मैंने आपको बता दूं कंप्यूटर ओएस या फिर सिस्टम सॉफ्टवेयर से रिलेटेड ये क्वेश्चन है, इसलिए मैंने आपको मेंशन किया है। BSOD error जो है हमारा ये ब्लू स्क्रीन देता है। अगर आप काफ़ी कबार अपने आपके लैपटॉप को, कंप्यूटर को देखा होगा कि सडनली आपका पीसी कुछ इस तरीके से क्रैश हो जाता है, इसी को हम लोग कहते हैं BSOD error को ध्यान में रखिएगा। काफ़ी कबार फॉल्ट मेमोरी मेमोरी फॉल्ट होने के कारण, पावर सप्लाई में इशू होने के कारण, या फिर अगर आपका जो कंपोनेंट आपके कंप्यूटर में लगा है उसको ओवर स्पेसिफिकेशन के स्पेसिफिकेशन के बियॉन्ड अगर आपको यूज़ कर रहे हैं तो वहाँ पे भी उसके कारण ये B S O D error आते हैं। या इसको हमारा हमारा फुल फुल फॉर्म क्या रहता है, ब्लू स्क्रीन ऑफ डेथ हम लोग उसको कहते हैं, ब्लू स्क्रीन ऑफ डेथ, ठीक है। ये आपको ध्यान में रखना होगा। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। इस केस में स्क्रीन जो है ब्लू हो जाती है, ठीक है। Then we have a next question which is question number 3. In a computer programming, there is a set of subroutine definitions, protocols and tools for building a software and applications. Which among the following is term for set of requirement that govern how application can talk to one another? एक कंप्यूटर प्रोग्रामिंग के अंदर हमारे पास सेट ऑफ सबरूटीन डेफिनेशन रहते हैं, कुछ रूल्स रहते हैं, प्रोटोकॉल्स रहते हैं और टूल्स रहते हैं for building a software and application. इसमें से हमारा क्या टर्म्स है जो रिक्वायरमेंट हमें बताते हैं to govern how application can talk to one another, application किस तरीके से कम्युनिकेट कर सकते हैं एक दूसरे के साथ में, तो वो है हमारा एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस। इसको हम लोग कहते हैं एपीआई गाइस। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, ओएस और सॉफ्टवेयर सिस्टम से रिलेटेड। इसका फुल फॉर्म क्या है, एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस। आपको एब्रीवेशंस का भी मैंने एक पी जो ई बुक है या फिर पीडीएफ में ऑलरेडी मैंने अपलोड करा दिया, वो आपको उसको पढ़ के जाना होगा, ठीक है। API is a set of definition and protocol that allows technology products and services to communicate with each other via internet. Important है, ठीक है। Then we have a next question which is question number 4. Which language was used to program a second generation computer? Second generation computer जो हमारे ट्रांजिस्टर बेस्ड थे, ठीक है, उसमें हम लोग कौन सी लैंग्वेज यूज़ करते थे, ये ऐसा क्वेश्चन काफ़ी कबार पूछा जाता है गाइस, तो वो है हमारा असेंबली लैंग्वेज, ध्यान में रखना होगा, ठीक है। 1950 में जो हमारे पास कंप्यूटर हमारे असेंबली लैंग्वेज में प्रोग्राम किए जाते थे। आपके आपको जनरेशन और इसके डिस्क्रिप्शन भी मैंने आपको मेंशन करके रखा है, हालांकि ऑलरेडी हम लोग इसके बारे में डिस्कस कर चुके हैं, तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी होगी, ठीक है। Then we have a next question which is question number 5. Stored program concept was developed by. Stored program का जो कॉन्सेप्ट है, ठीक है, that means stored program concept क्या है, it is of a storage of a instruction in a computer memory to enable it to perform in a variety of task in a sequence और इंटरमिटेंटली। दैट मीन्स हमारे जो स्टोरेज रहते हैं, इंस्ट्रक्शन रहता है हमारे इंटरमिटेंटली या फिर सीक्वेंस से वो परफॉर्म हो रही है या नहीं। तो ये जो कॉन्सेप्ट था ये किसने डेवलप किया था, जॉन वॉन न्यूमैन ने ये हमारा डेवलप किया था। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये हमारे जॉन वॉन न्यूमैन जो थे वो इनका फुल फॉर्म है जॉन वॉन न्यूमैन, ठीक है। तो हम लोग इसको डायरेक्टली यहाँ पे वॉन न्यूमैन भी यहाँ पे मेंशन किया है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपको ये आंसर जो है ध्यान में रखना होगा। ये हमारा हंगेरियन अमेरिकन मैथमेटिशियन थे, ये कंप्यूटर साइंटिस्ट भी थे, इन्होंने ये डेवलप किया है। Then we have a next question which is question number 6. The government of India all in one application platform mobile app for accessing various state and central government services is called as what? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये ऐसा क्वेश्चन मेनली पूछा जा सकता है। The government of India's all in one multi platform mobile application for accessing various state and central government services is what? वो है हमारा उमंग। ध्यान में रखिएगा, उमंग का फुल फॉर्म क्या है, unified mobile application for new age governance.
देखिए ये उमंग क्या है गवर्नमेंट का, हमारे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एक single unified source, secure multi channel, multi platform, multilingual, multi services, freeware mobile application है, ठीक है। और ये हमारे जो 1200 से ज़्यादा अधिक हमारे स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट की जो सर्विसेज रहती है, जैसे कि आधार सर्विस हो गया गाइस, आपको डिजी लॉकर पता है, भारत बिल पेमेंट सर्विस हो गया, बी बी पी एस आपको पता है, ठीक है। और उसके बाद में पैन सर्विस हो गया, ए आई सी टी, सी बी एस ई का टैक्स का जो पेमेंट रहता है, ठीक है, हमारे जो बिजनेस रहता है, हेल्थ हो गया, डी डिस्ट्रिक्ट, पासपोर्ट, ये सारे ये ई ये उमंग के द्वारा हमारे ये सर्विसेज उसमें ऑफर की जाती है। तो आपको ध्यान में रखना होगा, ऐसा क्वेश्चन मेनली आई बी पी एस पूछता है। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Then we have a next question and very basic question, the term DOS stands for. But यहाँ पे आपको क्वेश्चंस ऑप्शन में ऐसे घुमा फिरा के पूछे जा सकते हैं, इसलिए आपको ध्यान से चीज़ें समझ के जानी होगी। DOS का फुल फॉर्म क्या होता है? डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है, disk operating system. Option A इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। The term DOS stands for disk operating system and it is developed by the, it is a Microsoft disk operating system developed by Microsoft for micro computer. Micro computer के लिए डेवलप किया गया था। It is the only OS which can be loaded in the main memory of a computer using a single disk. Single disk लेके हम लोग इसको इंस्टॉल कर सकते हैं और बाकी के भी जो इन्फॉर्मेशन है यहाँ पे मैंने मेंशन कर करके आप इसको अच्छी तरीके से एक बार पढ़ सकते हो गाइस, ठीक है। Then we have a next question which is question number eight, which of the following is not. देखिए आप आईबीपीएस का जो पैटर्न है मैं आपको बता दूं, ऐसे क्वेश्चंस पूछा जाता है नॉट, और आपको जो ऑप्शंस गिवन रहते हैं जल्दबाजी में हम लोग नॉट को ध्यान में नहीं रखते। Which of the following is not a function of operating system, इसमें से ऑपरेटिंग सिस्टम का फंक्शन नहीं है ऐसा पूछा गया। तो कौन से कौन से फंक्शन है हम लोग सबसे पहले तो पढ़ लेते। प्रोसेसिंग द कमांड ये भी है, हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम कमांड्स को प्रोसेस करता है। Controlling the execution of various program ये भी स्टेटमेंट करेक्ट है। प्रोसेस मैनेजमेंट ये भी स्टेटमेंट करेक्ट है। मेमोरी मैनेजमेंट भी हमारा स्टेटमेंट करेक्ट है। इसमें से फिर कौन सा करेक्ट आंसर आ जाएगा? None of this. That means ये सारे हैं फंक्शंस हैं हमारे ऑपरेटिंग सिस्टम्स के, ठीक है। Then we have next question, which of the following, ऐसे भी क्वेश्चन मेनली पूछा जाता है, इसलिए मैंने आपको थोड़ा सा ट्विक करके चेंज करके आपको क्वेश्चन फ्रेम अप करके दिया है। Which of the following is not a operating system used on a computer. Computer के अंदर यूज होने वाली इसमें से कौन सी ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। मैं आशा करता हूँ गाइस कि ये आपने हमारा Computer Awareness का मैराथन अच्छी तरीके से देख के आओगे थ्री आवर्स का, जिससे आपको डेफिनेटली फ़ायदा होगा आपके RRB PO के मेंस के एग्जामिनेशन के लिए। उसके बाद अगर आप ये क्वेश्चंस करते हैं, हालांकि हमने जो सुपर MCQ सीरीज, अगर आपको फ्री क्वेश्चंस चाहिए होंगे गाइस तो आप हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड करिएगा, वहाँ पे मैंने नोट्स में डाल के रखे हैं, ठीक है। जो हमारे सुपर कंप्यूटर MCQ सीरीज थी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो भी स्टूडेंट ने उसको पढ़ा है उनको डेफिनेटली फ़ायदा हुआ है गाइस। तो मैंने फ्री में अपलोड करके रखे, आठ से नौ सेशन आएंगे, तो आप जाके देख सकते हो, ठीक है। तो इसमें से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है हमारा, वो है हमारा विंडोज़ सिक्स पॉइंट वन। सिक्स पॉइंट वन हमारा ऐसा कोई वर्जन आया ही नहीं, हालांकि सेवन भी आ चुका है, विंडोज़ टेन भी है अभी करंटली, विंडोज़ एट भी और विंडोज़ इलेवन भी लॉन्च हो चुका है, उसका प्रीवियर, प्रीवियर वर्जन जो है, प्रीव्यू वर्जन जो है ऑलरेडी आ चुका है और हमारे जल्दी से जल्दी विंडोज़ इलेवन भी वो अपग्रेड होने वाला है। तो आपको ये, ये भी ध्यान में रखना होगा, विंडोज़ इलेवन भी हमारे का टाइप ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम है, ठीक है, but six point one is not a O S.
Not a valid OS of provided by the Windows, we can say. Then we have a next question which is question number 10. The first layer of structure of operating system is. पहला लेयर, पहला लेयर कौन सा रहता है हमारे ऑपरेटिंग सिस्टम का, वो है हमारा कर्नल, ठीक है। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। आपको ध्यान में रखना होगा kernel, then memory management, process management, device, file management, storage management, and then हमारे पास में सबसे लास्ट जो रहता है स्ट्रक्चर में ओ एस के, तो वो है हमारा यूज़र इंटरफेस, जो हमें दिखाई देता है वो है हमारा यूज़र इंटरफेस। बट कोर में अगर हम लोग बात करें तो वो रहता है हमारा कर्नल। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। Then we have a next question which is question number 11. Which of the following is not a utility program used on a computer? इसमें से कौन सा एक यूटिलिटी, यूटिलिटी प्रोग्राम नहीं है जो कि हम लोग कंप्यूटर के अंदर यूज़ करते हैं, तो वो है गाइस हमारा मैक ओ एस, ठीक है। मैक ओ एस क्या है हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम है, it is not a utility program. हालांकि नॉर्टन जो एक एंटीवायरस प्रोग्राम है, सी, सी क्लीनर जो है वो हमारा आ, ये क्लीनिंग है, कैशे क्लीनिंग हमारा सॉफ्टवेयर है, जो जंक फाइल्स रहते हैं उसको हम लोग क्लीन करने के लिए यूज़ करते हैं। एडोब रीडर जो है हम लोग पीडीएफ रीड करने के लिए यूज़ करते हैं। ऑफिस 365 हमारा पावर पॉइंट वर्ड का एक सब्सक्रिप्शन बेस्ड ये हमारा सर्विस है। ये ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है। सेशन को मैं जल्दी से जल्दी ट्राई करता हूँ कि जितना कम टाइम है जितना अच्छी तरीके से आपको समझा सकूँ, इसलिए मैं आपको ये नोटिस करूँगा, आपने ये नोटिस किया होगा कि हम लोग काफ़ी कम और अच्छी ड्यूरेशन का सेशन में आपको प्रोवाइड कराता है, विद इन थर्टी मिनट्स या फिर हम लोग you can say twenty five to forty five minutes के अंदर ही रहता है। बट आपको एक चीज़ मैं आपको सजेस्ट करना चाहूँगा कि कहीं पर भी आपको सेशन स्किप नहीं करना है। जितने भी बाकी सारे सेशन आपको देखने को मिलते हैं यूट्यूब पर, वो काफ़ी लेंदी सेशंस रहते हैं, उसमें काफ़ी ज़्यादा टाइम आपका डिस्कशन में और ये सारी चीज़ों में चला जाता है। इसलिए मैं आपको बता दूं कि कोई भी मैं आपको सेशंस प्रोवाइड कराता रहता हूँ तो आप उसको कहीं पे भी स्किप मत कीजिएगा। ये आपको ऐसा क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ऑफिस 365 हमारा सब्सक्रिप्शन बेस्ड सर्विस है या नहीं है, ऑफिस कौन सा, तो आपको ध्यान में रखना होगा 2019 तो हालांकि वन टाइम पेमेंट वाला सर्विस है, बट 365 ये is a subscription based service, ध्यान में रखना होगा। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। ओके, तो आपको ध्यान में रखना होगा ये हमारा यूटिलिटी प्रोग्राम नहीं है, मैक, मैक ओ एस ये हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम है। देखिए मेनली सिस्टम सॉफ्टवेयर जो है हमारे, हमारे जो है वो चार टाइप में डिवाइड किए जाते हैं, जैसे कि ऑपरेटिंग सिस्टम हो गया, डिवाइस ड्राइवर हो गया, लैंग्वेज ट्रांसलेटर हो गया एंड यूटिलिटी प्रोग्राम्स हो गया, ठीक है। यूटिलिटी, यूटिलिटी प्रोग्राम्स के अंदर ये नहीं आते हैं, ये ध्यान में रखना होगा। जनरली यूटिलिटी प्रोग्राम में हमारे मैनेज करने के लिए, मेंटेन करने के लिए हमारे कंप्यूटर रिसोर्सेज को वो हमारे काम में आते हैं, जैसे कि एंटीवायरस हो गया, बैकअप सॉफ्टवेयर हो गए, डिस्क डिफ्रैगमेंट हो गया या फिर डिस्क क्लीन हो गया, इस तरीके से वो आते हैं। बट वो हमारे जो मैक ओ एस है ये हमारा एप्पल की तरह डिज़ाइन किया गया, स्पेसिफिकली एप्पल डिवाइसेस में जो रहता है, लैपटॉप्स में हो गया, ठीक है, या फिर उनके मैक, मैकबुक्स में हो गया, उनके लिए ये हमारा उनका एक स्पेशल ऑपरेटिंग सिस्टम है, ठीक है। ध्यान में रखने का ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Then we have a next question which is question number 12. Which of the following converts the program in a high level language into low level language and reports all the errors of the program along with the lines number? इसमें से कौन सा एक टर्म है जो कि कन्वर्ट करता है program from high level language to low level language and report is the error of a program along with the line error. ठीक है, लाइन बाय लाइन एरर ये भी हमें बताता है। तो वो है गाइस हमारा कंपाइलर। आपको ध्यान में रखना होगा। कम असेंबलर क्या करता है? असेंबलर करता है हमारा convert assembly language to assembly language to machine level language. ठीक है, assembly language to machine level language में कन्वर्ट करता है। कंपाइलर क्या करता है? It converts the program from high level language to low level language. ठीक है, और इंटरप्रेट क्या करता है? ये हमारा कन्वर्ट करता है high level language to low level language. ठीक है, और लाइन बाय लाइन हमें रिपर ये रिपोर्ट्स भी हमें प्रोवाइड कराता है। ठीक है, तो ये आपको ध्यान में रखना होगा ये सारी चीज़ें। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Then we have a next question, which is question number 13. A computer system startups reset from a complete powerless state is called. एक हमारा कंप्यूटर सिस्टम स्टार्ट हो रहा है मान लो कंप्लीट पावरलेस स्टेट से, तो उसको हम लोग क्या कहेंगे? उसको हम लोग कहेंगे वार्म बूटिंग। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। रेंडरिंग यहाँ पे गलत हो जाएगा। कोल्ड बूट मतलब क्या होता है? ठीक है, जैसे कि हम लोग टर्न ऑन करते हैं कंप्यूटर को फ्रॉम ऑफ पोजीशन, तो उसको हम लोग कहते हैं कोल्ड बूटिंग। और वार्म बूट को हम लोग क्या कहते हैं? जब हमारा सिस्टम स्टार्ट होता है from a complete powerless state, उसको हम लोग कहते हैं वार्म बूटिंग। ध्यान में रखना होगा। ठीक है, ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Then we have a next question which is question number 14. Which of the following is the first object oriented programming language? हमारा सबसे पहला ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज कौन सा है? तो वो है गाइस आपको ध्यान में रखना होगा सिमुला। सिमुला क्या है? हमारा first object oriented programming language. ये कब का आया था? नाइनटीन सिक्सटीज़ में आया था। बट उसके बाद में जो नाइनटीन सेवेंटीज़ में है, नाइनटीन सेवेंटीज़ में जो है वो जेरोक्स का स्मॉल टॉक जो है वो हमारा first object oriented programming language था जेरोक्स कंपनी का। ठीक है, ध्यान में रखना होगा। Then we have a next question which is question number 15. Which of the following is not a high level language? मैंने सारे क्वेश्चन जो आपके लिए फ्रेम अप किए वो नॉट वाले किए सो that आपकी प्रैक्टिस हो सके। इसमें से कौन सा हाई लेवल लैंग्वेज नहीं है तो ध्यान में रखना होगा बेसिक, सी, कोबोल, प्रोलॉग, प्रोलॉग ये हमारे हाई लेवल लैंग्वेजेस है, तो इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा option E none of this. ठीक है, मेनली बेसिक सी हो गया, सी प्लस प्लस, कोबॉल हो गया, फोर्ट्रॉन, अल्गोल, पास्कल, प्रोलॉग, ये सारी जो चीज़ है, ये सारे जो languages these are all considered under, covered under the high level languages. ठीक है, ध्यान में रखना होगा। Then we have a next question which is question number 16. मैंने आपके लिए खुद फ्रेम अप करके बताया, बनाया question. Dash is used for developing the complex scientific numerical applications, data analysis and visualization. हम लोग क्या इसमें से यूज़ करते हैं? पाइथन यूज़ करते हैं। Python is used for the developing of complex scientific numeric applications, data analysis and visualization. तो ऑफिस 365 मैंने आपको बता दिया, 19 भी बता दिया, सिमुला ही हमारा फर्स्ट ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड लैंग्वेज है। ठीक है, देन हमारा जावा भी मैंने आपको यहाँ पे मेंशन करके रखा है। जावा क्या है, हम लोग डेवलप करते हैं मोबाइल और डेस्कटॉप के, वेब हो गया, फिर server side dynamic web applications के लिए। ठीक है, but Python is a used for developing a complex scientific numeric applications and data analysis. ठीक है, ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। बढ़ते हैं अभी हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 17।
क्वेश्चन क्या क्या हमारे पास, which of the following software is used for running M P four files on a computer. M P four files को रन करने के लिए इसमें से कौन सा सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं, तो वो है हमारा विंडोज़ मीडिया प्लेयर, हम लोग इसको यूज़ करते हैं। और अगर आप चाहते हो गाइस कि मैं आपको ऐसा एक सेशन बता दूं दस से पाँच दस मिनट का कि जिसमें जो वेरियस एप्लीकेशंस हो गए जिसका यूज़ क्या है, जैसे कि आई बी पी एस हमें आपको पूछता है, तो वो भी आप मुझे बता दीजिएगा, मैं वैसा भी आपको सेशन प्रोवाइड करा दूंगा कि कौन से कौन से सॉफ्टवेयर कौन से कौन से एप्लीकेशन यूटिलिटी के लिए यूज़ किए जाते हैं। कोई भी एक स्टूडेंट मैंने मेंशन किया तो भी मैं उसको कंसिडर कर लूँगा, ठीक है। Then we have our next question, which is question number 18. AIX is the operating system of which company? AIX जो AIX जो है वो हमारे कौन से कंपनी का ऑपरेटिंग सिस्टम है, तो ध्यान में रखना होगा it is a it is of IBM, ठीक है, IBM का है हमारा AIX। AIX का फुल फॉर्म क्या है, advance interactive executive, advance interact interactive executive, ये हमारा IBM कंपनी का ऑपरेटिंग सिस्टम है, ध्यान में रखना होगा। Then we have our next question, which is question number 19. Which are the two examples of freeware. Freeware that means जो फ्रीली अवेलेबल है हमारे पास इंटरनेट पे या फिर हमारे वर्ल्ड में, तो वो है हमारे instant messaging and Google tool bar. ऐसा क्वेश्चन पूछा गया था। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड जो है वो फ्रीवेयर में नहीं आता है, ध्यान में रखना होगा। ओके, ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का हमारा करेक्ट आंसर आ जाएगा। Then we have a next question which is question number 20. Which of the following is not a product of Microsoft company. Microsoft company का इसमें से कौन सा प्रोडक्ट नहीं है, ध्यान में रखना होगा। PowerPoint, Access, OneNote, Chrome and Publisher. देखिए पब्लिशर और क्रोम में आप कंफ्यूज हो सकते हैं, बट पब्लिशर भी आपको ध्यान में रखना होगा, it is a part of a Microsoft company. तो क्रोम जो है ये हमारा किसका है, आपको इजीली आपको आ गया होगा, ये है हमारा गूगल का, ठीक है। तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। तो ये थे guys 20 important question on this OS software से रिलेटेड। अगर हमारे जो बाकी भी सेशन से आपको जल्दी से जल्दी मैं प्रोवाइड करने की कोशिश करूँगा सो दैट आप उसमें अच्छी तरीके से प्रिपेयर कर सके। बट बट मैं आपको ये सजेस्ट करूँगा कि आप जितने भी मैंने सेशन आपको प्रोवाइड किया है उसको ध्यान से पढ़ के जाइएगा, आपको डेफिनेटली फायदा होगा। ये हमारा हंड्रेड परसेंट आपको एश्योरिटी के साथ बता दूँ कि आपको उसमें से काफ़ी सारे क्वेश्चन एज इट इज़ भी देखने को मिल सकते हैं। अभी मैं आपको नेक्स्ट सेशन के लिए क्वेश्चन छोड़ के जा रहा हूँ, इसका करेक्ट आंसर हमें कमेंट बॉक्स के माध्यम से कमेंट करिएगा। क्वेश्चन क्या है हमारा, फादर ऑफ मॉडर्न कंप्यूटर, ये मैंने आपको ऑलरेडी पढ़ा चुका हूँ, उसका करेक्ट आंसर हमें कमेंट बॉक्स में करिएगा, कमेंट करिएगा। सो गाइस आशा करता हूँ आपको आज का सेशन समझ में आएगा। आपको हमारे चैनल कोचिफाई को यहाँ पे आप क्लिक करके सब्सक्राइब कर सकते हैं। एप्लीकेशन की ऑफिशियल लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दी। ई बुक अगर आपने परचेज नहीं किया होगा तो उसको आप परचेज कर सकते हो। मैराथन का काफ़ी इंपॉर्टेंट सेशन मैंने ई बुक जो है वहाँ पे आपको अपलोड करा दिया। So guys thanks for watching this session, have a nice day.